काम धंधा छोड़ के यहीं बैठ जाओ इनके लिए बस। उसके हमें दोष दे रही है कि हम पब्लिक गलत है यार, उल्टा खुद बोल रहे हैं, बकवास कर खुद कर रहे हैं और दोष हमें दे रहे हैं।
छोड़ करके सिर्फ सिक्सटी लोगों को एंट्री कराया, उसके बाद कोई नहीं, या तो जो जुगाड़ वाले हैं उनकी एंट्री हो रही है।
हाँ, बैंक में अब तो सेफ नहीं है बिल्कुल भी, इसे देखते हुए तो आदमी घर में ही रखेगा पैसे को।
यहाँ डर तो बिल्कुल बना हुआ है, कोई पता नहीं कब क्या हो जाए।
उन्होंने बोल दिया कि जी हमारा थोड़ा सा होगी दिक्कत हमारे बैंक में, हम आपको कल देंगे। वो मेडिकल जो एक्सपेंसेस हैं वो आपका नहीं मानना, आज की एक घंटे बाद की नहीं मानना, तो आदमी कैसे सर्वाइव करेगा।
दोस्तों, इस वीडियो को लाइक कीजिए और उसके बाद लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर ये छोटी सी घंटी अभी दबा दीजिए।
Yes Bank की तस्वीरें मैं आपको दिखा दूंगी कैसी सिचुएशन है इस वक्त। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भीड़ लगी हुई है, लोगों को टोकन मिला है कि नहीं, कतार में लगातार लोगों को टोकन मिला भैया कि नहीं?
नहीं, टोकन नहीं
आपको आपको नहीं मिला,
नहीं मिला,
नहीं भैया।
तो इस पे क्या आप टोकन ही निकाल रहे कि एटीएम निकाल
से कैसे?
ये सुबह नौ बजे सुबह नौ बजे इन्होंने टोकन बांटे हैं और सिर्फ सिक्सटी टोकन बांटे हैं, सिक्सटी लोगों की पेमेंट करेंगे। नौ बजे से लोग लाइन में खड़े हैं और सिर्फ सिक्सटी लोगों को पेमेंट कर रहे हैं, उसके बाद इन्होंने मना कर दिया पेमेंट।
साठ के बाद टोकन भी नहीं मिला?
नहीं, सिर्फ नौ बजे साठ लोगों को टोकन बांटे तो उसके बाद इन्होंने कोई पेमेंट नहीं कर रहे हैं। ये साठ लोगों को पेमेंट कर रहे हैं, उसके बाद ये किसी को एंटरटेन नहीं कर रहे हैं, कोई पेमेंट नहीं कर रहे हैं।
पेमेंट हुआ साठ लोगों के? तो आप क्या कहा आपको कि अब टोकन नहीं
बोल रहे हैं? मंडे को आएंगे, मंडे को सुबह आठ बजे आके लाइन में लग जाओ, जो लोग नौ बजे होंगे बस उन्हीं को पेमेंट देंगे सिक्सटी लोगों को, उसके बाद हम कोई पेमेंट नहीं करेंगे।
ये काम धंधा छोड़ के यहीं बैठ जाओ इनके लिए बस। उसके हमें दोष दे रही है कि हम पब्लिक गलत है यार, उल्टा खुद बोल रहे हैं, बकवास कर खुद कर रहे हैं और दोष हमें दे रहे हैं कि पूरे दिन यहाँ खड़े हो तुम लोग।
छोड़ करके सिर्फ सिर्फ यहाँ पे गार्ड है जो एंटरटेन कर रहे हैं, बाकी कोई मैनेजमेंट का बंदा कोई कोई किसी को एंटरटेन नहीं कर रहा है।
मतलब अभी नोटबंदी जैसी स्थिति हो गई क्या?
बिल्कुल नोटबंदी जैसी स्थिति है, कोई किसी को एंटरटेन करने को तैयार ही नहीं है। जो गार्ड है बस उनको बोल दिएगा किसी को अंदर जाने मत दो, गेट के बैंक के अंदर नहीं जाने दे रहे।
घुसते लाइन पर खड़े रहते थे और आज अंदर घुसने के लिए बात करने के लिए घुसना तो गेट के बाहर भगा दे रहे हैं। टोकन लेने के लिए खड़े रहो, सुबह आओ नौ बजे।
मतलब तब सर्विस की बात होती थी और आज कोई पूछ ही नहीं रहा।
आज कोई नहीं पूछ रहा, कोई इनका कोई भी कोई भी एम्प्लॉय बात करने को तैयार ही नहीं है। सिर्फ जो गार्ड है बस वो सबको गेट से बाहर, कोई गेट के अंदर नहीं जाएगा। सिर्फ सिक्सटी लोगों को एंट्री कराया, उसके बाद कोई नहीं, या तो जो जुगाड़ वाले हैं उनकी एंट्री हो रही है।
वाकई जो जुगाड़, आप भी, आपको टोकन मिल गया कि नहीं?
टोकन मिल गया, लेकिन टोकन मिलने के बाद भी अंदर जाने से मना कर रहे हैं।
भैया क्यों रोका जा रहा है जब टोकन मिल गया?
सर कोई मना नहीं कर रहा है अंदर जाने के लिए। इनका थर्टी फोर्टी थ्री नंबर था तो ये उस बीच में कहीं चले गए थे और अब ये आए हैं तो उतने बंदे अंदर बैठे हुए, तो मेरी बात सुन लो, मैं तो जितने बंदे अंदर बैठे हुए हैं तो मैं आपको भेजूंगा, बगैर जो जिनका टोकन नहीं मिला हुआ है उनको नौ बजे के लिए मंडे के लिए बोला हुआ है, क्योंकि सौ तक अभी एंट्री हो चुकी है यहाँ पे। ये
मैनेजमेंट क्या कह रहा है उसके अलावा
क्या
ये झूठ बोले, पचास साठ कूपन बांटे हैं, सिर्फ साठ।
साठ तक मैंने कराई है, चालीस बंदे पहले जा चुके हैं उसमें।
पहले कौन से? पहले मैं नौ बजे से पहले, कौन से पहले?
नौ बजे से पहले कैसे?
पहले साठ आपने कूपन बांटे हैं, साठ ही टोकन बांटे हैं, और कौन से हैं?
तो मैनेजमेंट है, देखिए अंदर अभी कोई किसी से बात करने नहीं आ रहा है क्या? जो जिससे आप रोज लगातार बात करते थे वो अब बात कर रहे हैं कि नहीं?
कोई बात करने नहीं आ रहा, सिर्फ गार्ड है, गार्ड ही एंटरटेन कर रहे हैं और कोई भी मैनेजमेंट का कोई बंदा यहाँ पे बात करने को तैयार नहीं है।
क्या नाम है आपका भाई?
तफज़ुल हुसैन।
तफल जी, किस तरह से देखते हैं जिस तरीके से आप अभी अपने बैंक से अंदर से आए, क्या आश्वासन बैंक ने दिया? पैसा मिलना शुरू हो गया और आपके अकाउंट में अभी कितना पैसा है?
एक लाख पाँच हजार रुपये मेरे अकाउंट में अभी टोकन ही नहीं मिला है भाई मुझे तो।
टोकन नहीं मिला। कब से कब से लगे हुए लाइन में?
एक घंटा हो गया लगभग।
क्या कहा बैंक ने?
वही कहा सर कल मंडे में आ जाना, मंडे में आके ले लेना, टोकन सुबह नौ बजे बटेंगे तो पैसा आपका कहीं नहीं जाएगा।
नोटबंदी में एक बार लाइन में लगे थे, एक बार फिर से लाइन में लगना पड़ गया। सोचा था कल जब ये खबर आपको लगी कि इस तरीके से आया तो क्या हुआ?
कुछ नहीं, बस यही था कि सुबह जाके पैसे निकाल लेंगे अपने जो भी हैं, पचास हजार तो मिलेंगे ही, पचास अगले महीने निकालेंगे। हम्म।
मतलब बैंकों से अब विश्वास उठता जा रहा है क्या? पहले लगता था घर में सेफ है पैसे, फिर उसके बाद लगा घर में सेफ नहीं है, घर में चोर आ गए, डकैत आ गए, तो बैंक में रख लो, बैंक में भी सेफ नहीं रहा।
हाँ, बैंक में अब तो सेफ नहीं है बिल्कुल भी, इसे देखते हुए तो आदमी घर में ही रखेगा पैसे को।
आप क्या कहेंगे भाई साहब, कब से लाइन में लगे हुए हैं और सफलता मिली ट्रांजेक्शन में कि नहीं?
नहीं, सफलता तो नहीं मिली। हम तो सुबह से आए थे, टोकन कब बट गया कब नहीं बटा किसी को पता नहीं चला। कहते हैं कि साठ टोकन बांटे हैं, लेकिन साठ टोकन कोई साठ टोकन बांटा नहीं इन्होंने। अब किसको मिला किसको नहीं मिला कोई पता नहीं। और ब्रांच भी घूम के आ गए, कहीं कोई पैसे की बात नहीं है। कहते हैं कि ट्रांजैक्शन आप एटीएम से कर सकते हो, लेकिन कोई ट्रांजैक्शन कहीं भी एटीएम में पैसे नहीं है।
आप जब अपने एटीएम को इंसर्ट कर रहे हैं मशीन में तो क्या वहां से जवाब आ रहा है?
पहले तो आता था ट्रांजैक्शन डिक्लाइंड, उसके बाद आने लगा कि टेम्परेरी नॉट अवेलेबल. किसी और एटीएम में भी, इनके एटीएम में भी, Yes Bank के भी एटीएम में, सारे एटीएम में एक ही बात आ रही है।
सरकार लगातार ये आश्वासन दे रही है कि सबका पैसा सेफ है, आरबीआई कह रहा है कि हमने लगातार नजर बनाई हुई है, सब मामले को पूरी तरह से ठीक कर देंगे।
देखिए देखिए नहीं, बातों पे तो खैर भरोसा नहीं है, पहले भी कई बार भरोसा टूट चुका है, लेकिन भरोसा नहीं है।
आपको भरोसा हो रहा है बातों?
आप एक नोटिफिकेशन निकाल देते हो, रातों रात चीज़ों को एकदम डिमोलिश कर लेते हो। आपने क्या प्लान्स है किसी को बताओगे तो सही कि मेरे प्लान्स, हमारे प्लान्स ये हैं, हम ये कंपनी ये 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 बैंक टेक ओवर करेगा, कुछ तो आप बताओगे, कुछ नहीं बताते हो। और आप एक आर्बिट्रेरी एक लिमिट लगा लेते हो पचास हज़ार, मान लीजिए किसी को पचास हज़ार ज़्यादा की जरूरत हो तो महीने भर वो बैठा रहेगा, कुछ नहीं कर सकता कि इलाज है, दुनिया जहान की चीज़ें हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो आप ये कहते हैं कि ज्यादा ट्रांजैक्शन शुरू होना चाहिए या जो पैसा टोटल है वो पूरा हमें दे दिया जाए?
हमें हमें कोई नोटिफिकेशन ला के हमें कहा जाए कि भाई फलां दिन आपको पैसे पूरे मिल जाएंगे, और वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम उसमें छोड़ते हैं या नहीं छोड़ते हैं, या हमारा विश्वास पे होता है कि हम छोड़ते हैं या नहीं छोड़ते हैं। अगर हमें विश्वास होगा तो हम छोड़ेंगे। वैसे बैंकों पे सारा विश्वास खत्म हो चुका है। पहले तो आप आ, के जैसा कहना है कि डकैत घर से लूट जाते थे, अब बैंक लूट रहे हैं। सरकार का कोई पर्पस नहीं है, इनएफिशिएंट फाइनेंस मिनिस्टर है जिसको कुछ करना नहीं है। एक नोटिफिकेशन आरबीआई में भी ऐसे लोग बैठे हुए हैं जिनको फाइनेंशियल नॉलेज नहीं है, गाइडलाइन नहीं पता होती है। आप एक नोटिफिकेशन रातों रात निकालते हो और आप उसको सर्कुलेट कर देते हो, उसमें क्या पैरामीटर करोगे, क्या बताओगे, कैसे करोगे, कोई कुछ नहीं बताना।
बिल्कुल, अभी जैसे अगर मान ले आप, मान लीजिए आपका यहाँ से पैसा मिलता है तो दूसरे अकाउंट में किसी में ट्रांसफर करेंगे या कैसे करेंगे?
अब तो ये सोचना पड़ेगा कि खुलवाएं किसमें। पहले तो एसबीआई, अब तो एसबीआई पर भी भरोसा नहीं रहा कि अब वो, क्योंकि गवर्नमेंट स्टेक उसके अंदर है, कब क्या हो जाए, जीडीपी साढ़े तीन परसेंट पे घूम रही है, कब क्या पैसे हो जाए, कहाँ से पैसे निकल जाएं, अब तो यकीन नहीं रहा। कोशिश करेंगे कि किसी भी एक बैंक पे यकीन करके एक खुलवाएं अकाउंट, बट स्टिल अभी तक नहीं है।
अभी तक इन्हें भरोसा नहीं है। आप मुस्कान तो धीरे धीरे है, लेकिन टेंशन भी बहुत होगी। कल, कल जब पता चला था कि इस तरह से खबरें आई हैं, क्या किया सबसे पहले बैंक भागे कि क्या हुआ?
सबसे पहले तो ये समझ में आया कि निर्मला सीतारमन जी जो प्याज नहीं खाती थी तो उन्हें फ़र्क नहीं पड़ा, अब उनके अकाउंट इसमें नहीं है Yes Bank में तो उन्हें फ़र्क पड़ना नहीं है। मैं यहाँ सुबह नौ बजे आ गया था, उसके बाद मुझे टोकन नहीं मिला। उसके थोड़ी देर बाद पता चलता है कैश खत्म हो गया। यहाँ से फिर मैं गया नेहरू प्लेस, वहाँ पे दो सौ बयालीसवां नंबर था मेरा, वहाँ कैश खत्म हो गया। उसके बाद मैं जीके में गया, वहाँ भी नहीं मिला। वहाँ से फिर दोबारा वापस यहाँ लौट के आऊँ ये पता करने की कल कब किस टाइम मिलेगा।
ये नोटबंदी जैसी स्थिति हो गई है क्या? तब भी इसी तरीके से एक एटीएम से दूसरे एटीएम, एक बैंक से दूसरे एटीएम, और अभी भी वही वाली सिचुएशन दिखाई दे रही है।
वही सिचुएशन है, कोई फ़र्क नहीं है, कोई कोई फ़र्क नहीं। उसके बाद भी हमेशा लाइनें लगी रही हैं कहीं ना किसी चीज़ में।
उसमें कम से कम डर नहीं था कि पैसा कहीं जाएगा नहीं, चलिए आज नहीं तो कल निकल जाएगा। यहाँ कुछ डर बना हुआ है कि, कि पैसा है भी, मिलेगा भी या नहीं।
यहाँ डर तो बिल्कुल बना हुआ है, कोई पता नहीं कब क्या हो जाए। कोई भी नोटिफिकेशन आ जाता है कि भाई पचास हज़ार मिलेंगे, कल कह देंगे क्या नाम है कि पचास हज़ार नहीं मिलेंगे, कुछ नहीं कह सकते।
क्यों सर, ऐसा डर है कि पैसा मिल भी पाएगा कि नहीं?
पर डर तो कंप्लीट है। देखिए, जिस हिसाब से बैंक की इसकी पोजीशनिंग काफ़ी दिनों से ख़राब चल रही थी, तो उम्मीद तो नहीं है। अभी इन्होंने पचास हज़ार की लिमिटेशन तो लगाई है, मॉनिटोरियम लगाया हुआ है, लेकिन अब वो कल हर एक एक दिन by passing of every day लोग इस डर में है कि मंडे में हम आएंगे तो कि ये पचास हज़ार की लिमिट कहीं नीचे ना हो जाए या हमारे पैसे मिले या ना मिले, क्योंकि गाइडलाइन कुछ नहीं है। अब ये मान के चलिए S B I, Yes Bank का जो भी है वो गार्डों के भरोसे चल रहा है, मतलब अंदर के लोग बात करने को तैयार नहीं है।
और तब जब अकाउंट खुला होगा तब बहुत अच्छी सर्विस की बात हो रही होगी, घर आ रहे होंगे।
तब तक तो घर पे आके हर चीज, इवन डेबिट कार्ड भी आपको घर पे पहुंचा के गए थे।
वक्त एकदम बदल गया।
वक्त
टॉप पांच बैंकों में है ये भी।
टॉप पांच बैंकों में है, तो अभी चौथे, मेरे ख्याल से चौथे नंबर पे है। अब अगला तीसरे नंबर का होगा, फिर धीरे धीरे करके एसबीआई तक भी पहुंच जाएंगे। होगा चीजें। ये लोन बांटते वक्त ये नहीं सोचते हैं कि मेरा अकाउंट में एनपीए होगा, कैसे होगा, क्या होगा।
ये सब पूरा डर है, क्योंकि आप, आपका पैसा आपके घर में सेफ है तो घर में रखते थे। बैंक क्यों बने कि बैंकों में जाके जमा करा दो, यहाँ सेफ रहेगा। जब यहाँ बैंकों में जाके एटीएम डाला तो पैसा नहीं है, तो पब्लिक क्या करेगी? डर वो तो कैश में ही डील करेगा। वो इकोनॉमी की डिजिटल और ये फलाना जो ये लोग बोल रहे हैं ना, एक्चुअलिटी में ऐसा है ही नहीं कहीं। जब ऐसे होगा तो डिजिटल तो गया तेल लगाने, आदमी पैसा रखेगा नगद जेब में और घर में भी रखेगा नगद, क्योंकि इस तरह से वो बैंक का वेट क्यों करेगा?
मैं बैंक में आ रहा हूँ और मुझे पता चल रहा है शटर डाउन है भैया, बैंक में पैसे नहीं है, और दिवाली वो होली का टाइम है, कैसे सर्वाइव करेगा इस टाइम? अगर कोई बिजनेस अकाउंट यहाँ होता वो कैसे सर्वाइव करता? वो अपने एम्प्लॉयज को क्या बोलता कि भाई पंद्रह दिन रुक जाओ, आरबीआई की मंजूरी दे देगी, इन्हें पैसा दे देगी जब मेरा पैसा निकलेगा। तो मेरे हिसाब से तो ये गलत ही है जो हो, अभी हो रहा है बैंकों के साथ। आए दिन कोई ना कोई बैंक सुनने में आता है बंद हो रहा है। बॉम्बे में मेरा आईसीआईसीआई में मैंने सुबह ही जाके विड्रॉल मार ली, मैं मेरे उसकी लिमिट ज़्यादा थी कार्ड की, सेवेंटी फाइव थाउजेंड तो मैंने निकाल लिया उसमें से।
आपका कौन से बैंक में अकाउंट है? सारा विड्रॉल कर दिया,
मेरे पास अभी कैश है, क्योंकि आदमी घबरा जाता है ना कि कल को ऐसा हो आपको इमरजेंसी है और आप यहाँ आए और यहाँ आके उन्होंने बोल दिया कि जी हमारा थोड़ा सा होगी दिक्कत हमारे बैंक में, हम आपको कल देंगे। वो मेडिकल जो एक्सपेंसेस हैं वो आपका नहीं मानना, आज की एक घंटे बाद की नहीं मानना, तो आदमी कैसे सर्वाइव करेगा? ये है।
वो बता रहे हैं कि अ, मतलब पहले एक एफडी है ना उसको पहले तुड़वाओ फिर अकाउंट में पैसे आएंगे तब अभी लोगों को दे तो नहीं रहे पैसे ये लोग।
अभी नहीं दे रहे।
नहीं।
मतलब आपकी जो फादर की एफडी थी यहाँ पर वो आप लेने आए तो उन, उन्होंने क्या कहा?
हाँ हाँ। ये कह रहे हैं कि पहले एफडी तुड़ाओ फिर मतलब लोग तो दो दो दिन से लेकर आए हुए हैं, पैसे नहीं दे रहे।
पैसे नहीं दे रहे, मतलब जो सेविंग्स करके जो पैसा रखा था वो भी हमें नहीं मिल पा रहा।
हाँ।
तो क्या आप समझते हैं कि डर अभी दिखाई दे रहा है कि जिस तरीके से बैंकों की बात थी, एक लगता था कि चलिए विश्वास है वहां तो हमारा पैसा सेफ है, यहाँ पे भी अब सेफ नहीं रहा क्या?
पता नहीं क्या कह सकते हैं इसके बारे में। डर तो लग ही रहा है ना कि इतना सारा पैसे यहाँ पे एफडी वगैरह करा रखी है, मिलेगी कि नहीं।
आप देख सकते हैं, थोड़ा सा वाइड करके दिखाइए कि भीड़ लग रही है लगातार। लोग यही सोच रहे हैं कि बैंक के सामने तब सर्विस की बात होती थी कि सर्विस बहुत अच्छी है, लोग लगातार आते जाते थे, मिलते थे, लेकिन अब सिचुएशन ये है कि लोग इसलिए खड़े हैं कि किसी तरह से हमारा पैसा निकल जाए। और ना सिर्फ Yes Bank की बात, बल्कि इस बैंक के बाद और बैंक के जो ग्राहक हैं उनमें भी डर दिखाई दे रहा है। वो भी कह रहे हैं कि पहले से विड्रॉल कर लो, आगे का किसी बैंक का कुछ पता नहीं। ऐसा ही है भैया कि नहीं?
जी यस ऐसा ही है।
यस तो नो हो गया अब है, लेकिन और बैंकों पे भरोसा है कि नहीं?
नो।
वो देखिए, अगर वहां वहां आपको दिखाऊं तो वहां भी एटीएम के बाहर लाइन लगनी शुरू हो गई है। आमतौर पर ये जो इलाका है ये बड़ा शांति वाला इलाका है और पिछले दो महीने से तो लगभग रोड यहाँ पर ब्लॉक हैं, लेकिन आसपास अब लोग यहाँ पर जुट रहे हैं अपना जो पैसा है उसको विड्रॉल करने के लिए। यानी कहा जा सकता है कि लोगों में कहीं ना कहीं थोड़ा सा डर दिखाई दे रहा है कि अपने पैसे को अगर निकाल लिया जाए तो ही बढ़िया है। और ये एटीएम के बाहर लगी लाइनें ये जरूर बता रही है कि डर जो है एटीएम के बाहर अब हर बैंक के ग्राहक को लगने लगा है कि आखिरकार क्या हो रहा है, किस तरीके से हो रहा है। भाई साहब, Yes Bank में जिस तरह से हालात हुए उसके बाद और बैंकों को भी डर लगने लगा ग्राहक को,
डर तो लग ही रहा है भैया, जब घोटाला हो जाएगा तो और क्या करेगा आदमी।
तो इसीलिए आप भी अब लाइन में लगे हैं कि पैसा निकाल लो जितना लगे,
नहीं नहीं पैसे लग अभी तो इसमें तो नहीं है पर आगे देखते क्या होता है।
आगे देखते हैं क्या होगा। तो आप समझ सकते हैं कि सिचुएशन कितनी खराब है। Yes Bank के बाहर लाइनें हैं, इस बैंक के बाहर भी लाइनें हैं और ये लाइनें लगातार दिखाई दे रही हैं कि आखिरकार हो क्या रहा है। इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सहयोगी अंकित के साथ Naveen Chauhan, दिल्ली, Headlines India.